Hello students, welcome to IFAS। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Carnot cycle और उसके साथ साथ TS diagram भी हम लोग क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो देखिए मेरी जो लेक्चर सीरीज चल रही है इस हफ्ते चली है, है ना, उसमें उसमें जो पहला मैंने लेक्चर लिया वो डिग्री ऑफ फ्रीडम और इक्विपार्टीशन थ्योरम पर लिया। ठीक, दूसरा जो लिया मिक्सिंग ऑफ गैसेस पर लिया, और तीसरा जो था वो work done by the gas और ऑन the gas पर लिया था, और चौथा लिया था change in entropy पर। ये सारे जो लेक्चर्स हैं वो यूट्यूब पर फ्री अवेलेबल हैं, आप लोग देख सकते हैं। ठीक है ना, अगर ये लेक्चर्स आप लोग देख लेते हैं तो आपका ऑलमोस्ट थर्टी परसेंट आपका ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट जो सिलेबस है वो कवर हो जाएगा। ठीक है, ओके, ठीक है। तो Carnot cycle and TS diagram आज हम लोग क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे, राइट, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो देखिए हमारा CSIR NET physical science का जो बैच है वो स्टार्ट हो गया था कब, 14 दिसंबर 2020 से। तो अभी तक जिन लोगों ने अपने आप को एनरोल नहीं कराया है तो जल्दी से जल्दी अपने आप को एनरोल कराइए और आई और CSIR NET की प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। ठीक, ओके, चलिए that's nice. <clears throat> तो 14 दिसंबर से स्टार्ट हो गया था, अपने आप को जल्दी से जल्दी एनरोल कराइए। देखिए अगर आप लेक्चर आप ज्वाइन करते हैं बैच तो उसमें आपको लाइव लेक्चर्स भी मिलेंगे, मतलब टीचर हर एक दिन लाइव आएगा, ओके, IFAS app पर। और अगर आप कोई लाइव लेक्चर मिस कर देते हैं तो आपको रिकॉर्ड रिकॉर्डेड लेक्चर्स भी मिल जाएंगे, जो लाइव हुआ होगा उस दिन उसका रिकॉर्ड भी रिकॉर्डेड लेक्चर भी आपको मिल जाएगा। और जो टीचर लिखता है बोर्ड पर वो भी आपको as a in the form of PDF मिल जाएगा, राइट, ओके। चलिए ठीक है, that's nice. <clears throat> तो आप जल्दी से जल्दी अपने आप को एनरोल कराइए। आगे क्या है, RPSC physics वो भी स्टार्ट होगा 21 दिसंबर को, ठीक, ओके। तो जल्दी से जल्दी अपने आप को एनरोल कराइए। राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन में जो लोग असिस्टेंट प्रोफेसर बनने का सपना देख रहे हैं वो उनके लिए बहुत ही बेनिफिशियल है, राइट, ओके। तो ओके ठीक है, इसके अलावा इसके अलावा IIT JAM, ठीक है, 2021 physics बैच स्टार्ट हो गया था 18, आज से स्टार्ट हो जाएगा 18 दिसंबर 2020 से, राइट, ओके। तो आप इसमें भी अपने आप को एनरोल कराइए और IIT JAM में अच्छी रैंक लाइए, ओके। वही है, वही चीज़ें हैं इसमें भी, इसमें भी आपको क्या मिलेंगे, लेक्चर्स मिलेंगे, ठीक, और रिकॉर्डेड लेक्चर्स भी मिलेंगे। इसके साथ साथ आपको क्या मिलेगा, और अच्छा ऐप के फीचर्स, अच्छा देखिए कमेंट में कोई पूछ रहा है कि ऐप के फीचर्स क्या होंगे, तो देखिए कमेंट बॉक्स में आ, हमारी जो टेक्निकल टीम है उसका नंबर आ रहा होगा, आप उस पर कॉल करके ऐप के फीचर्स पूछ सकते हैं। फिलहाल मैंने आपको बता दिए हैं ऐप के फीचर्स क्या हैं। वो है कि आपको <clears throat> लेक्चर्स, रोज़ लेक्चर जाता है उसमें, ठीक है ना। अगर आप कोई लेक्चर मिस कर देते हैं तो उसका आपको रिकॉर्डेड फॉर्म मिल जाती है और उसके साथ साथ जो टीचर लिखता है उसकी पीडीएफ फॉर्म भी आपको मिल जाती है। आई थिंक रामू क्लियर होगा ये सब चीज़ें, ठीक है। Dhiren Kalal good evening, Priya good evening, D physics hello hello, ठीक। तो ये <clears throat> इसमें अपने आप को एनरोल कराइए, ठीक, जल्दी से जल्दी, ठीक है। इसके अलावा जो महाराष्ट्र सेट है जिसका एग्ज़ाम twenty seven twenty seven दिसंबर को होने वाला है, उसके जो प्रीवियस ईयर पेपर है उसका डिस्कशन कर रहे हैं सभी लोग, जो हमारी बेस्ट फैकल्टीज़ हैं वो इसका क्या कर रही हैं, डिस्कशन कर रही हैं, जिसमें से क्वांटम का डिस्कशन पार्टिकर सर ने ले लिया है, ठीक। अमृता मैम उन्होंने दोनों आज एक न्यूक्लियर फिजिक्स का डिस्कशन लिया था और उससे पहले उन्होंने एटॉमिक एंड मॉलिक्यूलर का डिस्कशन भी लिया है, ठीक है ना। वो सारे जो डिस्कशन है वो यूट्यूब पर फ्री अवेलेबल है, आप लोग जाके देख सकते हैं, राइट। उसके अलावा जो विनोद सर हैं इन्होंने इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए हैं, ओके, इलेक्ट्रॉनिक्स के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं वो डिस्कस किए हैं। साहिल सर ने जो कि क्लासिकल, इन्होंने क्लासिकल मैकेनिक्स के क्वेश्चंस क्या किए हैं, डिस्कस किए हैं, ओके। और इसके अलावा इसके अलावा मैं कल डिस्कस करने वाला हूँ स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स और और थर्मोडायनेमिक्स के क्वेश्चंस, ठीक है। और उसके बाद प्रशांत सर लेंगे सॉलिड स्टेट फिजिक्स के क्वेश्चंस का डिस्कशन करेंगे वो लोग, ओके, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आज का हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं, ठीक। वो टॉपिक है Carnot cycle और TS diagram, ओके। चलिए स्टार्ट करते हैं Carnot cycle, ओके। तो Carnot cycle क्या है, ठीक, ओके, ठीक है ना, ओके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Carnot cycle. देखिए Carnot cycle जो Heat engine हैं, आपको पता है कि Heat engine कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहली बात ये बताइए कि Heat engine काम क्या करते हैं, तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएगा Heat engine क्या काम करते हैं। <clears throat> एनीवन, Heat engine का क्या काम होता है? Heat engine हीट लेते हैं और यूजफुल वर्क करते हैं, ठीक है ना। Heat engine का यही तो काम होता है, ठीक। तो अब पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा एफिशिएंट जो इंजन है वो कौन कौन सा है, कोई बता सकता है मुझे? कमेंट बॉक्स में बताएगा कोई? कौशिक दे का एक क्वेश्चन है, चलिए देखते हैं कि क्या बोल रहे हैं वो।
अच्छा, स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स पर आ, उनका क्वेश्चन ये है कि वो पूछ रहे हैं कि स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स पर कोई लेक्चर सीरीज़ है या नहीं है, और रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि अगर नहीं है तो आप ले लीजिए। ठीक है, वी विल सी, मैं लूँगा स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स पर एक लेक्चर सीरीज़ यूट्यूब पर आपके कहने पर। ओके, रामू कुछ पूछ रहे हैं। ओके ओके ठीक है, चलिए ठीक है। <clears throat> तो Carnot cycle में कह रहा था, Carnot cycle कहाँ यूज़ होती है वो आ, मतलब मैं पूछ रहा था आपसे कि सबसे ज़्यादा एफिशिएंट इंजन इस यूनिवर्स में कौन सा है, that is the Carnot engine, ठीक है ना। और वो क्यों एफिशिएंट है वो मैं अभी कुछ ही टाइम में आपको बताऊंगा कि सबसे ज़्यादा एफिशिएंट क्यों है। और वो एक आइडियल इंजन है और आइडियल इंजन रियल लाइफ में एग्जिस्ट नहीं करता है, राइट। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> तो Carnot cycle की हेल्प से ही हम लोग क्या करने वाले हैं, Carnot engine एक्सप्लेन करने वाले हैं। ठीक, तो सबसे पहले एक टिपिकल अगर Heat engine है हमारे पास, तो Heat engine क्या होता है वो देख लें, है ना। अच्छा, कोई मुझे बता सकता है, आप में से मुझे कोई बता सकता है कि क्या हम सारी की सारी हीट को वर्क में कन्वर्ट कर सकते हैं? एनीवन? नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। ओके, हम सारी की सारी हीट को वर्क में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं according to the second law of thermodynamics. ठीक, अगर ऐसा कर लेंगे तो आप हंड्रेड परसेंट एफिशिएंट इंजन बना लेंगे, जो कि पॉसिबल नहीं है। ठीक, ओके, अगर ऐसा हो गया तो एंट्रोपी कैसी आ जाएगी, नेगेटिव आ जाएगी। यूनिवर्स की एंट्रोपी नेगेटिव कभी नहीं हो सकती, ठीक है ना, मैंने आपको बताया है, राइट। अच्छा ठीक है, तो Heat engine सबसे पहले क्या काम करते हैं मैं बता देता हूँ। Heat engine का जो स्ट्रक्चर है वो क्या होता है वो देख लीजिए, है ना। तो यहाँ पर क्या होता है कि एक हॉट बॉडी होती है या फिर इसे हॉट रिजर्वायर बोलते हैं, ठीक है ना। नीचे क्या होता है, एक कोल्ड रिजर्वायर होता है, ठीक, ओके। और इन दोनों में कुछ ना कुछ टेम्परेचर डिफरेंस रहता है, और जो हॉट रिजर्वायर है ऑब्वियसली वो हॉट होगा, ठीक, ओके। तो T one is greater than क्या है, टी टू है, राइट। अच्छा ठीक है, तो इसके टेम्परेचर डिफरेंस का यूज़ करके हम क्या करते हैं, वर्क निकालते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, वर्क होता है, मतलब जो हॉट रिजर्वायर है वहाँ से क्या ली जाती है, वो हीट ली जाती है, और कोल्ड रिजर्वायर में वो हीट क्या की जाती है, रिजेक्ट की जाती है। तो देखिए, जब भी आप Heat engine पढ़ रहे हैं तो अगर उसके रिगार्डिंग आप फॉर्मूले याद कर रहे हैं तो विद विद डायग्राम उन्हें याद रखिए। मैं गारंटी लेता हूँ क्वेश्चन आपका बनेगा बनेगा, ठीक, ओके। अगर आप ऐसे ही फॉर्मूले रट लेंगे बिना डायग्राम के कि डायग्राम में Q1 क्या है, Q2 क्या है, कहाँ Q1 जा रहा है, Q2 कहाँ जा रहा है, तो ये नहीं पता होगा, तो आप क्वेश्चन अप्रोच नहीं कर पाएंगे। बात समझ में आ रही है? ठीक है, ओके। <clears throat> तो ठीक है, तो इस तरीके का डायग्राम है, ये टिपिकल सा Heat engine है, ठीक, ओके। तो यहाँ पर हम लोग वर्क कैलकुलेट कर सकते हैं। तो वर्क कितना होगा आप बताएंगे? वर्क आ जाएगा आपका Q one minus Q two आ जाएगा। कैसे आएगा कोई मुझे बता सकता है कि work is equals to Q one minus Q two आया है, ये कैसे आया है? यस, बहुत बहुत बढ़िया कौशिक, आपने बिल्कुल सही जवाब दिया। ओके, अब मेरा क्वेश्चन ये है कि work is equals to Q one minus Q two है, कोई मुझे बताएगा कि कैसे आएगा ये? जल्दी से बताइए आप लोग। देखिए कैसे आया है ये, ये एनर्जी कंजर्वेशन की हेल्प से आया है। एनर्जी कंजर्वेशन क्या होता है कि जो हीट दी जा रही है किसे, इंजन को, वो कहाँ कहाँ जा रही है कोई बताएगा? कुछ तो वर्क हो रहा है और कुछ क्या हो जा रही है, रिजेक्ट हो जा रही है, ठीक, ओके। तो Q one is equals to क्या आ जा रहा है, W प्लस क्यू टू। तो यहाँ से अगर आप W फाइंड आउट करेंगे तो क्या आ जाएगा, Q one minus Q two आ जाएगा, राइट, ओके। तो यही क्या है, ये वर्क है, ठीक। आपको ये वाला फॉर्मूला क्या है याद रखना है, ठीक। इसके अलावा इसमें हम Heat engine में क्या कैलकुलेट करते हैं, हम कैलकुलेट करते हैं efficiency. आपको पता है कि efficiency क्या होती है? Efficiency होती है output upon input, output upon input होता है। अच्छा, किसी Heat engine से आप क्या आउटपुट लेते हैं? बहुत बढ़िया Kaushik, Q one minus Q two, हाँ एनर्जी कंजर्वेशन से आया है, बिल्कुल सही, बहुत अच्छे, ठीक है। स्वप्निल गुड इवनिंग, ओके ठीक है, हेलो एवरीवन, यस ओके। तो आउटपुट क्या लेते हैं आप Heat engine से? Heat engine से क्या वर्क लेते हैं ना आप, आउटपुट, तो वर्क अपॉन क्या आ जाएगा, और इनपुट क्या लेते हैं, इनपुट उसमें क्या डालते हैं, उसमें हीट डालते हैं, ठीक है ना। ये देखिए यहाँ पर हीट दे रहे हैं ना आप, ये वर्किंग सब्सटेंस होता है, ये कुछ भी हो सकता है, पेट्रोल डीजल कुछ भी हो सकता है, ठीक है ना। इसमें क्या दी जाती है, हीट दी जाती है, ये इग्नाइट होता है और क्या है कि फिर मशीन चलने लगती है, ठीक, ओके। तो ये आ गया Q1, राइट। तो ईटा का जो फॉर्मूला है वो होता है W अपॉन Q1, और W आपने निकाला क्या होता है, Q2 माइनस वो Q1 माइनस Q2, और ये अपॉन में Q1 रहा, W तो Q1 माइनस Q2 था ना, ओके, इज इक्वल्स टू क्या आ गया, one minus Q two upon Q one, right, okay. तो ये फॉर्मूला जो है ना वो याद रखिए आप, इसी पर बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, ठीक। और स्पेसिफिकली कार्नोट के लिए जो efficiency आती है, मैं उसे प्रूफ नहीं करा रहा हूँ, वो आती है one minus T two upon T one.
ठीक है ना। ओके, अब सवाल ये है कि carnot engine में कौन कौन सी प्रोसेसेस हैं, ठीक, ओके, वो मैं डिस्कस करना चाह रहा हूँ, ठीक, कि जो प्रोसेसेस हैं carnot engine में, मैं इस फॉर्मूले को प्रूफ नहीं करूंगा, इसे आप याद रखिए, one minus T two upon T one, ठीक। तो हमारे पास efficiency के काफ़ी सारे फॉर्मूले हो गए, देखिए कौन कौन से हो गए बताएंगे आप। एक तो ये हो गया, एक ये हो गया, और एक कौन सा हो गया, एक ये हो गया, राइट। तो हमारे पास तीन फॉर्मूले हो गए, और W is equal to Q two minus Q one होता है, वो तो आपको याद रखना ही है, समझ रहे हैं। ओके, तो अगर मैं carnot engine में जो साइकिल यूज हो रही है, carnot cycle की बात करूं, carnot cycle, तो वो क्या होती है, ठीक, कोई बताएगा? गुड इवनिंग रोहित, कोई बताएगा कि carnot cycle क्या होती है, कौन कौन सी प्रोसेसेस होती है, कोई बताएगा इसके अंदर carnot cycle में? ओके ओके ठीक है। तो क्या होता है कि एक इसमें आइसोथर्मल, ये क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है ना, carnot cycle के ऊपर बेस्ड काफी क्वेश्चंस आ चुके हैं IIT JAM में, ठीक है ना। ऑलमोस्ट हर ईयर पूछता है वो carnot cycle पर बेस्ड क्वेश्चन, आप क्वेश्चन पेपर उठा के देख लीजिए, ठीक, ओके। तो एक ये दो आइसोथर्म्स होते हैं carnot cycle में, दो आइसोथर्मल प्रोसेस होती है, और इन दो आइसोथर्मल प्रोसेस को किससे जोड़ा जाता है, दो एडियाबैटिक प्रोसेस से, ठीक है ना। देखिए अगर आपको कोई भी इंजन चाहिए, मतलब आपको इंजन बनाना है, तो उसमें क्या है कि प्रोसेस बार बार रिपीट होनी पड़ेगी, ठीक। प्रोसेस रिपीट होने के लिए आपको कैसी प्रोसेस चाहिए होगी, साइक्लिक प्रोसेस चाहिए होगी, ठीक है ना। और साइक्लिक जो साइक्लिक प्रोसेस है वो कुछ प्रोसेसेस से मिलके बनी होती है, राइट, ओके। तो यहाँ पर जो दो प्रोसेस हैं या दो आइसोथर्म है, ठीक, ये किससे जुड़े होते हैं, दो एडियाबैटिक कर्व से जुड़े होते हैं, ठीक है ना। ये दोनों कौन से कर्व्स हैं, ये एडियाबैटिक कर्व हैं। कोई बताएगा कि ये एडियाबैटिक कर्व क्यों है? एनीवन? नीलेश, ओके ओके ठीक है। कोई बताएगा कि ये एडियाबैटिक कर्व ही क्यों बोला जा रहा है इन्हें? क्योंकि इनका स्लोप क्या है, बहुत ज़्यादा है, ठीक है ना, ओके, समझ रहे हैं। अच्छा ठीक है, तो मैंने क्या कहा, ये हम मान लेते हैं ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है, ये पॉइंट जो है, ठीक है ना। अगर मैं बात करूं किसकी, ए बी की, जो ए बी प्रोसेस है वो कैसी है, आइसोथर्मल, आइसोथर्मल एक्सपेंशन है, ठीक है ना। मैंने बताया कोई भी इंजन है उसके लिए ज़रूरी क्या है, एक साइक्लिक प्रोसेस होना ज़रूरी है, ठीक है ना। जो carnot engine है that is the special type of engine, उसमें जो साइक्लिक प्रोसेस होती है वो उसमें उस साइक्लिक प्रोसेस में क्या होता है कि जो चार प्रोसेसेस हैं वो आपस में कैसे जुड़ी होती हैं, आ, मतलब जो चार प्रोसेसेस हैं, दो आइसोथर्मल होती है और कौन सी दो बची हुई एडियाबैटिक प्रोसेस होती हैं। ओके, और वो आपस में इस तरीके से जुड़ी हुई होती है। ठीक, अगर ए बी की बात करूँ तो वो आइसोथर्मल एक्सपेंशन है, और आप यहाँ पर याद रखिए कि जो आइसोथर्मल प्रोसेसेस हैं उन्हीं के थ्रू क्या हो रही है, हीट जाएगी, हीट इंजन से निकलेगी या फिर Heat engine के अंदर आएगी। समझ में आ रही है बात? ओके, क्योंकि ठीक है ना, ओके, तो यहाँ पर यहाँ पर जो आइसोथर्मल प्रोसेस है इसमें क्या होगी, हीट एंटर करी, ठीक है ना, और ये जो आइसोथर्मल नीचे वाली प्रोसेस है उससे हीट क्या होगी, रिजेक्ट होगी। ये क्वेश्चन आ चुका है IIT JAM में, ठीक है ना। ऐसी कौन सी प्रोसेस है जिसमें क्या है कि हीट हीट क्या होती है, एब्जॉर्ब्ड होती है। तो बहुत सारे उसमें प्रोसेस दे रखी थी, आइसोथर्मल, आइसोबारिक, इस तरीके से। तो क्या आंसर होता, आइसोथर्मल प्रोसेस, राइट। ओके, तो इस तरीके से क्वेश्चन फ्रेम करे जाते हैं। Carnot cycle को अच्छे से एनालिसिस करना जरूरी है, ठीक। उसमें से बहुत ही इजी क्वेश्चन क्या किए जाते हैं आईआईटी में फ्रेम किए जाते हैं, ठीक। ओके ओके, किसी और का कोई डाउट है तो प्लीज़ मोस्ट वेलकम। आप कोई भी डाउट पूछेंगे थर्मोडायनेमिक्स और स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स के रिगार्डिंग मैं ज़रूर बताऊंगा, कमेंट बॉक्स में लिखिए, ठीक। ओके, कुछ भी पूछिए आप। ओके <clears throat> चलिए ठीक है। तो ए बी प्रोसेस हो गई, आइसोथर्मल एक्सपेंशन हो गया, और बीसी को क्या बोलते हैं, बीसी को बोलते हैं एडियाबैटिक एक्सपेंशन, ठीक है ना। ओके, और अगर सीडी की बात करूं तो सीडी कौन सी होती है, आइसोथर्मल कंप्रेशन होती है, ठीक है ना। कंप्रेशन क्यों हो रही है, देखिए साइक्लिक प्रोसेस अधूरी है अगर आप उसे साइन नहीं दे रहे हैं कि मतलब वो कैसे है, मतलब साइक्लिक प्रोसेस में ये तो बताना पड़ेगा ना प्रोसेस कैसे जा रही है, कहाँ से किधर जा रही है। जैसे ये जा रही है ए से बी गई, फिर बी से सी गई, फिर सी से डी गई, और फिर कहाँ से डी टू ए गई, राइट। ये बताना आपको ज़रूरी है, ठीक। चलिए ठीक है, तो सी ए बी प्रोसेस को बोलते हैं आइसोथर्मल एक्सपेंशन, क्योंकि देखिए वॉल्यूम क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। ये P V diagram है ना, ठीक, P V diagram में हमने ये बनाया है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर वॉल्यूम क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, इसलिए एक्सपेंशन है, ठीक है ना। यहाँ भी वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है इसलिए इसे एक्सपेंशन बोला गया। यहाँ पर वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है इसलिए कंप्रेशन बोल रहे हैं। यहाँ भी क्या हो रहा है, वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है। तो अगर मैं बात करूँ डी ए प्रोसेस की, तो डी ए प्रोसेस क्या ऐसी है, वो दिख रहा है उसका स्लोप बहुत ज़्यादा है, तो वो एडियाबैटिक प्रोसेस है फॉर श्योर, ठीक है ना। बट वो कंप्रेशन है या फिर एक्सपेंशन है वो आप वॉल्यूम देख के बता सकते हैं, ठीक है। कौशिक बहुत ही बढ़िया, एडियाबैटिक कंप्रेशन होगा, ठीक, ओके। तो डीए जो प्रोसेस है वो कैसा होगा, एडियाबैटिक।
एडियाबैटिक कंप्रेशन होगा। बहुत बढ़िया, ठीक, ओके। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। और आपको Carnot cycle के अलावा के रिगार्डिंग कुछ पता है जो लिखना चाहिए मुझे? ठीक है, मैं लिखता हूँ, देखिए। <clears throat> एक और चीज़ याद रखिए कि जो Carnot cycle है उसके लिए जो टोटल एंट्रोपी चेंज है, ठीक है ना, total entropy change for the Carnot cycle is what, zero, negative, positive. बताइए, कोई बताएगा कि Carnot cycle के लिए जो टोटल एंट्रोपी है वो क्या होती है? वो जीरो होती है, पॉजिटिव होती है या नेगेटिव होती है? प्लीज कमेंट बॉक्स में मेरे को बताइए, बताइए मुझे कि क्या होती है, कोई बताएगा? चलिए ठीक है, ओके, कोई नहीं, ओके। तो जो Carnot एंट्रोपी है, total change in the entropy in Carnot cycle is zero, इसे याद रखिए, ठीक है ना। Delta S for the Carnot cycle is zero, not positive और नॉट नेगेटिव। नेगेटिव तो होनी नहीं, सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स के अकॉर्डिंग नेगेटिव तो होती नहीं, लेकिन क्या होता है, जीरो रहता है, ठीक है ना। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, इस रिजल्ट की हेल्प से बहुत सारे क्वेश्चंस हो जाते हैं, ठीक है ना। इवन कभी एंट्रेंस एग्जाम में, IIT JAM में पूछा जा चुका है, आ, मतलब जो एमएसक्यूज आते हैं ना IIT JAM में, उसमें पूछा जा चुका है, ओके, ठीक है। जीरो, बहुत ही बढ़िया, जिन लोगों ने जीरो आंसर दिया है, धीरेन शाबाश, बहुत अच्छे, ठीक है। समीक्षा बहुत बढ़िया, zero is the right answer. Mohit Jain zero is the right answer. Kaushik zero, बहुत बढ़िया, दैट्स नाइस, ओके। <clears throat> बहुत सभी लोगों ने अच्छा आंसर दिया है और ये रिजल्ट नॉर्मल नहीं है, इसे याद रखिए, ठीक है ना। ऑल्दो दिखने में नॉर्मल है, लेकिन इसकी हेल्प से आप बहुत सारी, जैसे कभी कभी क्या होता है कि हम क्वेश्चन देखते हैं, समझ ही नहीं आता कि क्या लगाएं, लेकिन हमें ये पता होता है कि उसके अंदर कुछ ना कुछ Carnot cycle से रिलेटेड है, ठीक है ना। Carnot cycle से अगर रिलेटेड है तो जितने भी आपके पास टूल्स हैं Carnot cycle से रिलेटेड, वो लगा के देखिए ना। टोटल एंट्रोपी चेंज अगर जीरो होता है तो वो लगा के देखिए, क्या पता आंसर आ जाए, है ना, ओके। हाँ okay Nilesh, thank you Nilesh, okay. आगे बढ़ते हैं हम लोग, ओके या ठीक है ना। तो ये आपको रिजल्ट याद रखना है इसके रिगार्डिंग। अब चलिए, मैंने Carnot cycle के बारे में आपको जो बताना था वो बता दिया है, ठीक। अच्छा, इसके अलावा <clears throat> refrigerator जो होता है ना, refrigerator में भी Carnot cycle यूज होती है, लेकिन वो रिवर्स में यूज होती है, ठीक है ना। तो अगर जो refrigerator होता है उसमें क्या होता है कि ये जैसे ये T1 है, यहाँ पर वर्किंग सब्सटेंस है, ये T2 है, आप refrigerator में क्या चाहते हैं कि चीज़ें ठंडी हो, ठीक है ना। ये फ्रीजर है मान लीजिए, यही तो होता है ठंडा, T2 ही तो क्या होता है, यही तो, ये तो कोल्ड सिंक, ये कोल्ड होता है, ये हॉट होता है, राइट। यहाँ वर्क, यहाँ क्या होता है, वर्किंग सब्सटेंस होता है। इसमें क्या किया जाता है, इसमें जो सारे साइन है ना वो उल्टे हो जाएंगे। जो Heat engine में साइंस थे वो सारे क्या हो जाएंगे, इसमें उल्टे हो जाते हैं। लाइक जैसे Q2 इधर नीचे आ रहा था तो Q2 ऊपर जाएगा और Q1 यहाँ जाएगा। देखिए कोल्ड बॉडी से हॉट बॉडी की तरफ कभी हीट जा नहीं सकती, ठीक, लेकिन यहाँ जा रही है। क्यों जा रही है? क्योंकि आप उसमें वर्क कर रहे हैं। हाँ, अगर आप वर्क नहीं करते हैं, सोल इफेक्ट कभी भी नहीं दिखा सकता कि heat goes from the cold body to hot body, ठीक, ओके। तो इसलिए तो देखिए यहाँ पर क्यों जा रही है, क्योंकि आप सोल इफेक्ट नहीं है, यहाँ पर आप क्या दे रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी दे रहे हैं, ओके। Refrigerator को क्या दे रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी दे रहे हैं, जिसकी वजह से जो हीट है वो कोल्ड से इधर जा रही है, हॉट की तरफ जा रही है। जन वरना ऐसा होता नहीं है, ठीक है ना। अगर वरना ये क्या हो गया, वायलेशन हो गया सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स का, ठीक। चलिए ठीक है, दैट्स नाइस। तो आ, हमें यहाँ पर क्या, तो यहाँ अगर इसके रिगार्डिंग ये refrigerator है, इसे आप refrigerator बोल देते हैं, refrigerator, या फिर हीट पंप भी बोल देते हैं, ठीक है ना, हीट पंप। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसका डायग्राम बना दिया है। इस डायग्राम के रिगार्डिंग आपको क्या क्या चीज़ें याद रखनी है वो मैं बता देता हूँ आपको, ठीक, ओके। अच्छा, एक और चीज़ जो carnot engine में आपको याद रखनी है, वो इसी चीज़ का कॉन्सिक्वेंस है देखा जाए तो, वो होता है Q one upon T one is equals to Q two upon T two, इसे भी याद रखिए, ठीक है, ओके। वो एक्चुअली यही जो चीज़ है वो carnot engine, जो carnot engine में टोटल एंट्रोपी आ रही है, ओके, वो इसी का ही कॉन्सिक्वेंस है, ठीक है, ओके। Refrigerator और हीट पंप का मैंने ये बना दिया है। इसमें ना हम कैलकुलेट करते हैं coefficient of performance, coefficient of performance calculate करते हैं हम इसमें। इसे शॉर्ट में क्या बोलते हैं, सीओपी बोलते हैं, ठीक। अच्छा, आप ये बताइए refrigerator से आप क्या लेना चाहते हैं, ठंडक, है ना, यानी कि Q2 क्या करना चाहते हैं, उसमें से निकालना चाहते हैं, ठीक। तो आउटपुट क्या होगा इसमें, बताएंगे मुझे आप, इसमें आउटपुट क्या होगा? यही होता है ना, आउटपुट अपॉन इनपुट, चाहे वो सीओपी की बात हो या efficiency की बात हो, आप हमेशा क्या लिखेंगे, आउटपुट अपॉन इनपुट। तो आप आउटपुट क्या चाहते हैं फ्रिज से, मुझे बताएंगे आप? हम चाहते हैं कि फ्रिज क्या हो, ठंडा हो और ज़्यादा ठंडा हो, तो यानी Q2 उसमें से हीट Q2 extract हो, ठीक है ना, ओके। और इनपुट क्या दे रहे हैं फ्रिज में, इलेक्ट्रिसिटी, वर्क कर रहे हैं आप, ठीक है ना, ओके। तो वर्क कर रहे हैं तो ये W यहाँ पर क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा। तो जो COP होता है इसे अल्फा से डिनोट कर दिया जाता है। अल्फा इज इक्वल टू क्या होता है, Q2 अपॉन W होता है, ठीक है ना। एक फॉर्मूला तो आपको ये याद रखना है। इसके अलावा अल्फा के और भी फॉर्मूले हैं, Q2 अपॉन W तो आपको पता ही है क्या होता है, बताया था मैंने W, W is equal to Q one minus Q two. ये कहाँ से आया है, by the conservation of energy, right. चलिए ठीक है, तो W Q one minus Q two हो गया, ठीक। और एक और फॉर्मूला है T two upon T one, ठीक। तो ये सारे जो फॉर्मूले हैं अगर वो याद रखते हैं डेफिनेटली आपका क्वेश्चन बनेगा IIT JAM में, गारंटी मेरी है, ठीक। इसके इस, इसके अलावा कोई फॉर्मूला थोड़ी ना है, ठीक। और एक और फॉर्मूला क्या, वो पुराना वाला ही है Carnot cycle का, Q one upon T one is equal to क्या, Q two upon T two, ठीक है ना, ओके। किसी का कोई डाउट है तो प्लीज आप पूछिए, है ना, okay. Okay, thank you Saumya, thank you, ठीक। तो Q one upon T one is equal to क्या है, Q two upon T two. ये तो Carnot cycle की क्या है, कंडीशन है, देखा जाए, है ना। अभी मैंने बताया था यहाँ पर, ये बताया, ठीक। अच्छा, एक एक एंट्रेंस एग्जाम में पूछा जा चुका है कि जो refrigerator है उसके लिए Carnot cycle कैसी दिखेगी। तो आप में से कोई मुझे बता सकता है? मैं आपको बस दो ही ऑप्शन दे रहा हूँ, एक तो ये दे रहा हूँ और दूसरा वाला ये है। अभी मैंने यहाँ पर देखिए थोड़े मुझे चेंजेस कर रहे हैं, वो मैं अभी करता हूँ, ठीक, ओके। तो ये देखिए, ये ए बी, ये P V diagram है, ये भी P V diagram है, ठीक है ना। ए बी सी डी, ये भी क्या है, ए बी सी डी है, राइट, ओके। और इसमें जो है ना साइंस कुछ इस तरीके से है और इसमें जो साइन है वो कुछ इस तरीके से है, ठीक, ओके। तो कोई मुझे बताएगा, कोई मुझे बताएगा इसमें से कि कौन सा डायग्राम refrigerator को शो कर रहा है, पहला वाला या दूसरा वाला? जल्दी से बताइए। पहला वाला डायग्राम refrigerator को शो कर रहा है या दूसरा वाला डायग्राम refrigerator को शो कर रहा है? P V diagram दिए हुए हैं, बताइएगा, बताइए। चलिए मैं बताता हूँ। देखिए refrigerator में क्या होता है, second, second is the right answer. Dhiren बहुत बढ़िया, शाबाश। कौशिक बहुत बढ़िया, second is the right answer. देखिए क्या होता है कि जो Carnot cycle है, हीट अगर Heat engine के लिए यूज की जा रही है, ठीक है ना, तो वो Carnot cycle इस तरीके से दिखती है। ये किसके लिए है, this is for heat engine.
For heat engine. Heat engine का काम क्या होता है, हीट लेगा और वर्क करेगा, ठीक, ओके। और अगर इसकी बात की जाए, ठीक, ये क्या करता है, ये होता है for heat pump. Heat pump या फिर refrigerator बात एक ही है, ठीक है ना। Refrigerator में भी हीट क्या की जाती है, पंप की जाती है, निकाली जाती है, एक्सट्रैक्ट की जाती है। Heat pump, refrigerator, AC, ठीक है ना, ये एयर कंडीशनर सारे क्या है, ये सब हीट पंप के अंदर ही आते हैं, ठीक। तो क्योंकि इसमें जो साइकिल है ना वो रिवर्स है, देखिए जरा, है ना, इसमें कैसी है, इस तरीके से है, और इसमें कैसे है, वो इस तरीके से है, राइट। तो heat pumps के लिए जो साइकिल है वो एग्जैक्टली क्या हो जाती है, पलट जाती है। बहुत बढ़िया चित्रा, सही है आपका आंसर। सौम्या बहुत बढ़िया, दीक्षा बहुत सही, बहुत बढ़िया, नीलेश शाबाश, ओके। <clears throat> सभी ने ठीक आंसर दिया है ऑलमोस्ट, ज़्यादा इजी क्वेश्चन हो गया, ठीक। चलिए अब IIT JAM में जो प्रॉब्लम्स आई हैं उन्हें डिस्कस कर लेते हैं हम लोग, है ना, सब लोग फॉर्म में है, ओके। चलिए ठीक है, <clears throat> okay, या ओके। इसमें फर्स्ट फर्स्ट क्वेश्चन ये देखिए आया है, 2019 में क्वेश्चन आया है। क्या पूछ रहा है क्वेश्चन? क्वेश्चन कह रहा है कि in a heat engine, heat engine based on the Carnot cycle. एक Heat engine है जो कि Carnot cycle पर बेस्ड है, ओके। तो कह रहा है कि heat is added to the working substance, ठीक है ना, हीट जो ऐड करी जाती है किसे, वर्किंग सब्सटेंस को, कब ऐड की जाती है हीट? Carnot engine में हीट कौन सी प्रोसेस में ऐड करी जाती है, आप बता सकते हैं उसमें क्या रहता है, बताइएगा, ठीक है ना। Okay okay, thank you Diksha, okay okay, yes, thank you, thank you everyone. तो देखिएगा, <clears throat> बताइए इसमें से कि क्या होगा इसका आंसर, कोई बताएगा मुझे? सी, कौशिक का कहना है सी, यस, बहुत बढ़िया Kaushik, C is the right answer, बहुत बढ़िया। दिनेश कुमार बहुत सही, C, C is the right answer. देखिए कैसे है सी, मैंने अभी आपको Carnot cycle बताई, Carnot cycle में दो एडियाबैटिक कर्व्स थे और ये दो क्या थे, ये दो क्या थे, आइसोथर्मल कर्व्स थे, और ये दोनों ये वाले जो हैं, ठीक है ना, और ये जिनका ज़्यादा स्लोप है वो कौन से हैं, वो एडियाबैटिक कर्व्स हैं, राइट, ओके। तो एडियाबैटिक कर्व क्यों है वो मैंने बताया था अभी, क्योंकि इनका स्लोप ज़्यादा है, ठीक। आइसोथर्मल प्रोसेस में ही तो क्या की जा रही थी, हीट ऐड करी जा रही थी, बताया था ना, और हीट रिजेक्ट भी तो आइसोथर्मल प्रोसेस में में ही की जा रही है। तो याद रखिए, चाहे हीट ऐड करने की बात हो या हीट रिजेक्ट करने की बात हो, वो आइसोथर्मल प्रोसेस में ही की जाती है, ओके, ठीक। सभी लोगों ने बहुत ही अच्छा आंसर दिया है, शानदार, बहुत बढ़िया, दैट्स नाइस, ओके। तो टेम्परेचर, कांस्टेंट टेम्परेचर पर क्या की जाती है, हीट ऐड करी जाती है वर्किंग सब्सटेंस को, ठीक है ना। देखिए इस तरीके का होता है ना, टी वन ये होता है, ये वर्किंग सब्सटेंस होता है, ये जो गोल गोल बनाया मैंने, यहाँ पर हीट रिजेक्ट की जाती है, यहाँ पर देखिए वर्किंग सब्सटेंस को हीट मिल रही है ना, ठीक, ओके। तो हीट जो ऐड करी जाती है वो कौन सी प्रोसेस में, आइसो।
थर्मल, वो भी क्या, एक्सपेंशन। ओके, आइसोथर्मल एक्सपेंशन में हीट ऐड करी जाती है और आइसोथर्मल कंप्रेशन में हीट रिजेक्ट की जाती है। आज अगर आइसोथर्मल एक्सपेंशन पर क्वेश्चन आया है तो कल आइसोथर्मल कंप्रेशन पर क्वेश्चन आ सकता है। ये पूछ सकता है कि हीट रिजेक्ट, ठीक है ना, कौन से प्रोसेस में की जाती है, आइसोथर्मल कंप्रेशन में की जाती है। तो Carnot cycle का आइडिया आपको अच्छे से होना चाहिए, राइट। ओके, सबको समझ में आ रहा है ना? चलिए ठीक है। तो टेम, टे, कांस्टेंट टेम्परेचर पर की क्या की जाती है, हीट ऐड करी जाती है और रिजेक्ट भी कांस्टेंट टेम्परेचर पर ही की जाती है, ठीक। ओके, ये होता है एक्सपेंशन और नीचे वाला क्या होता है, कंप्रेशन, राइट। चलिए ठीक है, आगे क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम लोग। देखिए ये, ये भी बहुत बढ़िया है, ये TS diagram पर क्वेश्चन है, ठीक। देखिए क्या which of the figure correctly represent the TS diagram of the Carnot engine, ठीक। जो carnot engine है, ठीक, उसके लिए TS diagram कौन सा होगा ये पूछ रहे हैं, ठीक। अच्छा, हमें तो सर TS diagram नहीं पता, कौन पढ़ता है TS diagram, हम तो P V diagram पढ़ते हैं। तो चलिए P V diagram बनाते हैं, ठीक। उसकी हेल्प से क्या करेंगे भाई, ये तो सीधा सीधा कौन किस चीज़ का क्वेश्चन हो गया, ये सीधा सीधा क्वेश्चन है ग्राफ कन्वर्जन का, ठीक। ओके, फिलहाल कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए इनमें से कौन सा आंसर होगा, आप लोग भी सॉल्व करिए, मैं तो बता ही रहा हूँ, ठीक। ओके, अच्छा, कुछ लोगों का कहना है कि B is the right answer, explain करिए जरा, मुझे बताइएगा कि कैसे आप बी बता रहे हैं, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो आ, अच्छा, इस क्वेश्चन को करते हैं। तो आपको P V diagram में, मतलब P V curve में तो पता है कि आ, जो साइकिल होती है Carnot cycle, वो कैसी होती है, वो कुछ इस तरीके से होती है, राइट। ओके, चलिए बहुत बढ़िया। तो ये जो होता है, पहली ए बी जो प्रोसेस होती है वो कौन सी होती है, आइसोथर्मल होती है, ठीक है ना। और सी डी कैसी होती है, ये भी आइसोथर्मल होती है, ठीक है ना। और बी सी कौन सी होती है बताएंगे आप, बी सी होती है एडिया, ठीक है ना। और ये भी क्या होती है, एडी एडिया होती है। ये तो आपको याद ही रखना पड़ेगा। तो पीवी में तो सबको याद ही रहता है। तो अब हम कौन सा ड्रॉ करने जा रहे हैं, TS, ठीक है ना। टी इधर बना दिया हम लोगों ने और एस क्या है इधर है, राइट। ओके, तो TS diagram अब हम लोग क्या कर रहे हैं, ड्रॉ कर रहे हैं। तो देखिएगा जरा कैसे आएगा TS diagram. अच्छा, आइसोथर्मल की क्या खासियत होती है कि डेल्टा टी क्या होगा, मतलब आइसोथर्मल में टेम्परेचर क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। अगर ए बी प्रोसेस की अगर मैं बात करूं, है ना, अब हम कन्वर्ट कर रहे हैं पीवी में जो, पीवी में जो क्या है डायग्राम है उसे कन्वर्ट कर रहे हैं हम लोग किसमें, TS में कन्वर्ट कर रहे हैं। ओके, तो देखिए तो आपको ना इंडिविजुअल प्रोसेस जो है ना वो देखनी पड़ेंगी, ठीक। तो इंडिविजुअल प्रोसेस कौन कौन सी, जैसे ए बी है, ए बी को ध्यान से देखिए कैसी है, आइसोथर्मल है। आइसोथर्मल का मतलब क्या है, ए बी में इसका मतलब क्या है, टेम्परेचर क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया। और अगर टेम्परेचर कांस्टेंट हो गया तो लाइन कैसी बनेगी, स्ट्रेट। तो ये बन गई क्या, ए बी लाइन बन गई। अब बीसी को बताएंगे कि बीसी कैसा है, बीसी एडियाबेटिक प्रोसेस है। एडियाबेटिक प्रोसेस में क्या होता है कि हीट का कोई एक्सचेंज नहीं होता, राइट, हीट का कोई एक्सचेंज नहीं होता। डेल्टा क्यू की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है, ठीक। अगर मैं बात करूं कौन सी बीसी प्रोसेस की, तो वो एडियाबेटिक है, यानी कि डेल्टा क्यू क्या है, वो ज़ीरो है, यानी वो इम्प्लाई कर रहा है कि डेल्टा एस भी क्या है, वो ज़ीरो है। क्यों है सर, कोई बताएगा मुझे कि डेल्टा क्यू अगर ज़ीरो है तो डेल्टा एस ज़ीरो कैसे है? ओके, हाँ बहुत बढ़िया, शाबाश कौशिक, ठीक। तो डेल्टा एस ज़ीरो है तो इसका मतलब क्या है कि एस कांस्टेंट है। बहुत बढ़िया, आपने बहुत अच्छा बताया, ठीक है ना। तो एस क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया। तो एस कांस्टेंट होगा तो उसके लिए कैसा ग्राफ आएगा, इस तरीके का ग्राफ हो, होगा, ठीक है ना। मैंने क्या कहा, डेल्टा क्यू जीरो तो डेल्टा एस जीरो, क्यों? क्योंकि डेल्टा एस की जो डेफिनेशन है, delta S is equal to क्या होता है, डेल्टा क्यू अपॉन टी। पिछले लेक्चर में बताया था ना, जो लोग थे उन्हें पता होगा, ठीक, ओके। चलिए ठीक है, दैट्स नाइस। तो बीसी हो गया। इसी तरीके से सिमिलरली आप इस वाले आइसोथर्मल के लिए भी बना सकते हैं, तो इस तरीके से सी डी आ जाएगा, और ये जो एडियाबेटिक है इसके लिए भी बना सकते हैं, तो आपके पास क्या आ जाएगा, डी ए आ जाएगा। अब बात आती है किसकी, साइन की। तो साइन कैसे लगाया जाए, ठीक है ना। तो साइन आप लगा सकते हैं कैसे, आप जैसे इसमें साइन दे रखे हैं उस तरीके से लगा दें और वो आंसर सही हो जाए तो वो तो मात्र क्या होगा, संयोग होगा। आपको क्या करना पड़ेगा, पहले चेक करना पड़ेगा कि हाँ साइन ऐसे ही लगेगा, इस इस सेंस में ही लगेगा या दूसरा सेंस भी हो सकता है, ठीक है ना, क्योंकि ऑप्शन में वो भी दिया हुआ था, राइट। तो देखिए यहाँ पर देखें, अगर आइसोथर्मल प्रोसेस में, इस वाली आइसोथर्मल प्रोसेस में देखें हम लोग, ठीक, ओके, <clears throat> तो ये वाला जो आइसोथर्मल है और नीचे वाला, ये ऊपर वाला का टेम्परेचर क्या होता है, ज़्यादा होता है, और नीचे वाले का क्या होता है, कम होता है, ठीक है ना। तो अगर मैं बात करूं <clears throat> इस वाली प्रोसेस की, कौन सी, ये वाली आइसोथर्मल प्रोसेस है, इसमें एंट्रोपी कांस्टेंट रही है, नहीं टेम्परेचर क्या रहा है, कांस्टेंट रहा है, और टेम्परेचर यहाँ पर क्या है, वो गिरा है, और टेम्परेचर गिरा है यानी कि इस वाली प्रोसेस में देखिए, है ना, ओके, तो देखिए कैसे आएगा, ये यहाँ पर आएगा, राइट, ओके, हाँ बहुत बढ़िया, ठीक, और ये ऐसे आएगा, ये इस तरीके से आएगा, और ये वाला ऐसे आएगा, ठीक है ना। क्लियर है इतनी चीज़? किसी का कोई डाउट है तो प्लीज़ मोस्ट वेलकम, पूछ सकता है मेरे से, ठीक। तो साइन का जो है ना, साइन को लगाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि किस तरीके से ये लगे हुए हैं, ठीक, ओके।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबको ये क्वेश्चन क्लियर होगा, राइट। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा, दिस वन, ठीक, ओके। जिस तरीके से पीवी में है ना साइकिल, वैसे ही कैसे, वैसे ही क्या होगी, आ, अच्छा ओके, वैसे ही क्या होगी इसमें भी होगी TS में, राइट। तो ये 2018 में आया था, रिसेंटली आया हुआ है क्वेश्चन, ठीक। देखिए हो गया बहुत ही ईजिली। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग ट्राई करते हैं। ये सबको आई थिंक क्लियर होगा, राइट। क्योंकि देखिए अगर इसके टेम्परेचर की बात करूं तो इसका टेम्परेचर T2 है, इसका टेम्परेचर T1 है, तो ये प्रोसेस ऐसे ही होनी पड़ेगी ना, है ना, ओके। T1 से T2, ठीक, और फिर ये, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया है, ठीक है ना, और थोड़ा सा लेंदी भी है लेकिन, है ना, ओके। और यूनिक क्वेश्चन है, किसी एंट्रेंस एग्जाम में आज तक ऐसा क्वेश्चन आया नहीं, ठीक, IIT JAM को छोड़ के, ठीक, वरना IIT JAM में जो अधिकतर क्वेश्चंस आते हैं वो इधर उधर कहीं किसी ना किसी एंट्रेंस एग्जाम में आए हुए होते हैं, प्रेस्टीजियस एंट्रेंस एग्जाम में, मतलब एनालॉजी होती है कुछ ना कुछ, लेकिन ये अपने आप में क्या है, बहुत यूनिक क्वेश्चन था, 2016 में आया था, राइट। तो इसमें क्या है कि TS diagram दिया हुआ है, ठीक है ना, पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा TS diagram क्या है, वैलिड है, ठीक। तो सबसे पहले तो हमें ये पहचानना पड़ेगा जो कर्व है ये अलग अलग दे रखे हैं, ठीक है ना, ओके। तो ये कर्व का नेचर तो पहचानना पड़ेगा कि कर्व का नेचर कैसा है, ठीक है ना, y is equal to x square है या y is equal to x है या क्या है, ठीक है ना। T और S में रिलेशन तो बताना पड़ेगा, तभी तो आप ग्राफ का क्या बता पाएंगे, नेचर बता पाएंगे। अशोक कुमार आ, पूछ रहे हैं सर कितने लेक्चर हो गए? बेटा ये आखिरी लेक्चर है थर्मोडायनेमिक्स के ऊपर, ओके। ऐसा हो सकता है कि आगे स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स पर लिए जाए क्वेश्चन, ठीक। अच्छा, कौशिक का कहना है कि सर TS diagram draw करके बताइए refrigerator के लिए। तो देखिए कौशिक, मैं बता देता हूँ आपको, अभी हमने ये किया ही है, ठीक। तो refrigerator में जो आंसर आ जाएगा ना वो ये आ जाएगा, ये refrigerator के लिए। refrigerator में क्या होगा कि सिंपली ऐसा ही होगा डायग्राम, बस क्या होगी साइकिल रिवर्स हो जाएगी, ठीक है ना, बिल्कुल यही डायग्राम होगा कौशिक, और क्या होगा कि ये साइकिल जो है ना वो क्या हो जाएगी, रिवर्स हो जाएगी, ठीक। कोई इतना <clears throat> डिफिकल्ट नहीं है, तो ड्रॉ हो जाएगा, क्योंकि रिवर्स Carnot cycle ही तो क्या बताती है, refrigerator को बताती है, ठीक। refrigerator को एक्सप्लेन रिवर्स Carnot cycle ही करती है, है ना। तो उससे आप कर लेंगे, बिल्कुल उल्टा हो जाएगा Carnot cycle का। जो Carnot cycle है उसमें जो ये साइंस है वो उल्टे हो जाएंगे। चलिए ठीक है, आई थिंक क्लियर है आपका। चलिए ये वाला जो क्वेश्चन है वो करते हैं। तो इसमें सही ग्राफ बताना है, तो देखिए कैसे अप्रोच किया जाए। तो सबसे पहले कांस्टेंट प्रेशर पर अगर मैं हीट की बात करूं, है ना, कांस्टेंट प्रेशर पर जो हीट होती है वो N C P delta T होती है, राइट। और D Q is equal to आपको पता है क्या होता है, टी डी एस होता है, पिछली क्लास में बताया था मैंने एंट्रोपी की डेफिनेशन में, ठीक है, बहुत बढ़िया, ठीक, ओके। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं T D S is equal to N C P, N C P D T, right. तो अगर देखिए ये आ गया, आगे हम क्या लिख सकते हैं, आगे लिख सकते हैं T is equals to N C P D T upon क्या हो गया, डी एस हो गया, राइट, ओके, ठीक है। तो अगर आप इसे इंटीग्रेट करें, इंटीग्रेट देखिए ये तो हमने लिख दिया एक, ये रिलेशन हो गया एक, है ना। अभी हमें क्या निकालना है, एस और टी में रिलेशन निकालना है, तो इसे इंटीग्रेट तो करना ही पड़ेगा। इंटीग्रेट करने के लिए पहले वेरिएबल्स तो इधर उधर ले जाइए, तो ये हो जाएगा क्या, D S upon N C P is equals to कितना हो गया, डी टी अपॉन टी। इसे दोनों तरफ क्या कर दो, इसका इंटीग्रेशन कर दो, तभी तो टी की वैल्यू आएगी। इंटीग्रेशन करोगे तो ये क्या आ जाएगा, टी आ जाएगा, ठीक। इसे इंटीग्रेट करोगे, एन सी पी तो कांस्टेंट है, आ, अच्छा नहीं, डी टी अपॉन टी का इंटीग्रेशन क्या होता है, कोई बताएगा मुझे, लॉग टी। हाँ बहुत बढ़िया जी, आपने बिल्कुल सही बताया, रिवर्स हो जाएगा उसमें, ठीक, ओके। तो ये आ जाएगा लॉग टी, ठीक है ना, ओके। और इसका डी एस का इंटीग्रेशन करेंगे तो ऐसा आ जाएगा। देखिए आपको पता है लॉग की प्रॉपर्टी, इसे क्या लिख सकते हैं हम, t is equals to, इसे लिख सकते हैं हम t is equals to क्या लिख सकते हैं बताएंगे आप, t is equals to लिख सकते हैं e to the power this thing, e to the power s upon N C P, right. तो देखिए ये ग्राफ कैसा आ रहा है कि जो y है, y axis पे क्या है, t है, is equals to e to the power some constant, और s पर क्या है, x पर क्या है, वो x s है। तो मैं यहाँ पर x लिख दूं। इसका ग्राफ आप लोग जानते हैं, कोई बताएगा इसका ग्राफ कैसा दिखता है, y is equals to e to the power a x का जो ग्राफ है वो कोई बताएगा कि कैसा दिखता है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अच्छा कैसे बता पाओगे, है ना, तो उसमें क्या फोटो थोड़ी ना भेजोगे, कोई बात नहीं मैं बता देता हूँ, ठीक। तो, तो जो इसका ग्राफ है वो कैसा दिखेगा आपको, वो कुछ इस तरीके का दिखता है ग्राफ। एक्सपोनेंशियल ग्रोथ का जो ग्राफ है वो कुछ इस तरीके का होता है, ठीक है ना। y is equals to a e to the power x का ग्राफ ऐसे ही तो होता है, राइट। तो हमें ये तो पता चल गया कि जो ग्राफ है वो कुछ इस तरीके का आएगा, तो यानी कि हमारे जो ऑप्शंस हैं ये वाला तो कट हो जाएगा और ये वाला भी क्या हो जाएगा, कट हो जाएगा। समझ में आती है इतनी बात, ठीक। तो ये दोनों ऑप्शंस क्या हो जाएंगे, वो तो कट हो जाएंगे, बचे कौन से, ये दोनों, ठीक। अब हम अगर ये देख लें कि किसका स्लोप ज़्यादा है, है ना, तो काम बन जाएगा। तो आप बताएंगे कि इनमें से किसका स्लोप ज़्यादा है? ऑब्वियसली ऊपर वाले का ज़्यादा है, ठीक, और नीचे वाले का क्या है, कम है। यहाँ पर ऊपर वाले का ज़्यादा है, नीचे वाले का कम है। अब हमें ये पहचानना है कि कौन सा आइसोकोरिक है और कौन सा आइसोबारिक है, राइट, ओके। <clears throat> हाँ, बहुत बढ़िया, एक्सपोनेंशियली इंक्रीज करेगा, राइट, दैट्स नाइस। तो हमारे पास जो इक्वेशन आई वो कुछ इस तरीके की आई है, राइट, ओके। तो अ, अब हमें क्या करना है, अब हमें ये पहचाना कि आइसोकोरिक कौन सा है और आइसोबारिक कौन सा है। तो हमारे पास एक इक्वेशन आई थी ये वाली, इसे इक्वेशन फर्स्ट मान लेते हैं, और इक्वेशन अगर फर्स्ट को हम लिखें तो वो क्या है ज़रा बताएंगे आप। इक्वेशन फर्स्ट को अगर आप लिखते हैं टी अपॉन क्या आ जाएगा, T upon N C P is directly proportional to D T upon D S. अच्छा, आप बताएंगे D T upon D S क्या है? वो तो स्लोप है, वो तो स्लोप ऑफ द ग्राफ है, है ना। और आपको पता है कि जो सी पी होता है वो हमेशा ग्रेटर होता है सी वी से, और स्लोप कैसा आ रहा है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू सी, मतलब स्पेसिफिक हीट आ रहा है, ओके। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि slope of V will be greater than slope of P at constant pressure, ठीक है ना। जो कांस्टेंट वॉल्यूम पर स्लोप होगा वो ज़्यादा होगा as, as compare to, uh, slope at the constant pressure, right, okay. तो ये यहाँ से पता चल रहा है हम लोगों को, ठीक, ओके। तो आप बताएंगे कि, अ, किसमें स्लोप वॉल्यूम के लिए ज़्यादा है, इसके, इसके लिए ज़्यादा है, तो A is the right answer, ठीक है ना, okay, A is the right answer. मैंने ओके, ठीक, बहुत ही उम्दा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आईआईटी ने फ्रेम किया था, ठीक, दैट्स नाइस, ओके। <clears throat> इसके अलावा, इसके अलावा ये वाला जो क्वेश्चन है वो आपका होमवर्क है, तो आप लोग जरा इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट क्लास में मैं आपसे पूछूंगा, कल भी मेरा लाइव है 4 बजे, महाराष्ट्र सेट का डिस्कशन करूंगा, बट आप लोग आइएगा, जितने ज़्यादा क्वेश्चंस आप करेंगे चाहे वो कहीं से भी हो, ठीक है ना, ओके। तो मतलब कहीं से का मतलब फिजिक्स से ही हो, राइट, ओके, फिजिक्स में थर्मोडायनेमिक्स से, तो, अ, जितना ज़्यादा आप क्वेश्चंस करेंगे उतना ज़्यादा प्रैक्टिस होगी, और जितना ज़्यादा प्रैक्टिस उतनी आसानी से आपको आपका एग्जाम निकलेगा, right, okay. A is the right answer, बहुत बढ़िया Chitra, okay. Consider, uh, a Carnot engine operating between two temperature. देखिए दो टेम्परेचर दे रखे हैं, जो ज़्यादा टेम्परेचर है ऑब्वियसली वो ऊपर वाला है, और जो कम टेम्परेचर है ऑब्वियसली वो नीचे वाला है, ठीक है ना, ओके। बीच में क्या होता है, वर्किंग सब्सटेंस होता है, इधर वर्क हो रहा होता है, यहाँ से हीट ले ली, ली लेते, लेता है वर्किंग सब्सटेंस, यहाँ हीट क्या करता है, रिजेक्ट करता है। तो ये क्वेश्चन आप कर लेंगे इजीली। क्या बताना है इसमें, इसमें बताना है heat extracted by the by the from the high temperature, यानी Q1 पूछ रहा है। अरे भाई Q1 निकल जाएगा इजीली, टेम्परेचर दे रखा है, एफिशिएंसी निकल जाएगी, राइट, ठीक है ना। तो आप ये करिएगा। ओके, uh, मुझे अच्छा लगा आपका डाउट जो है क्लियर हुआ कौशिक, ठीक। आप डाउट कमेंट में कुछ भी पूछेंगे मैं ज़रूर बताऊंगा, ठीक, ओके। <clears throat> चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे ये वाला जो क्वेश्चन है वो भी आपका होमवर्क है, ठीक, आप लोगों को ये ट्राई करना है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। अगर आपने Carnot cycle जो मैंने आज पढ़ाई है उसे सही से किया है तो आप बहुत ही ईजिली इस क्वेश्चन को टैकल कर पाएंगे। और ये एमएसक्यू है, मतलब मल्टीपल सेलेक्ट, मतलब मल्टीपल आंसर हो सकते हैं इसके, ठीक है ना, ओके। तो इसका आंसर कोई बताएगा मुझे क्या होगा ऐसे ही देख के, वैसे ही आपका होमवर्क है, ठीक। तो देखिए कल मेरा कल डिस्कशन होगा चार बजे महाराष्ट्र सेट में जो क्वेश्चन है थर्मोडायनेमिक्स और स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स के, आप ज़रूर आइएगा चार बजे, ओके। और <clears throat> और अगर आपकी और भी कोई डिमांड होगी जैसे लाइक स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स वगैरह पढ़ना होगा तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए, हम वो भी प्रोवाइड कराएंगे आपको, ठीक है। चलिए ठीक है, ओके। तो आज के लिए हम इतना ही रखेंगे, बाकी we will discuss next time, okay. Thank you. Hopefully आपको सबको समझ में आया होगा। A D Kaushik, A D is right right, but M S Q है एक और इसमें सही होगा, आप सोचिएगा इसे, ठीक ठीक है, ओके। तो आज के लिए इतना ही रखता हूँ मैं। Thank you, thank you very much.